Hello friends, welcome back to our YouTube channel. तो सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूँ कि मैंने अपने YouTube channel का नाम चेंज किया है, जो कि पहले study point by mister Singh था। तो study point by mister Singh को मैंने चेंज करके अभी नया नाम रखा है, जो मैंने वो Cloud Nuggets के नाम से बनाया है। ठीक है, तो आप अभी अगर आप cloud study point by mister Singh के नाम से सर्च करोगे तो आपको वहाँ पे भी शो कर देगा, और अगर आप Cloud Nuggets के नाम से सर्च करोगे तो भी आपको हमारा ही चैनल शो करेगा। तो आप दोनों नाम से सर्च कर सकते हो अभी, क्योंकि मैंने अभी रिसेंटली ही चेंज किया है टू थ्री डेज बैक। तो होप आप लोगों को नया नाम भी पसंद आया होगा। ठीक है, तो आज के वीडियो में मेरा टॉपिक जो है वो है हमारा एज्यूर के अंदर जो हमारा ऑटो स्केलिंग होता है कि वो हम कैसे यूज करते हैं, कैसे configure करते हैं। ठीक है, तो आज हम ऑटो स्केलिंग configure करके देखेंगे अपने एज्यूर के अंदर। तो उसके लिए चलते हैं हम अपने एज्यूर पोर्टल पे, टाइम वेस्ट ना करते हुए। अब आपको ये तो पता ही है कि ऑटो स्केलिंग यूज किस लिए होता है, क्योंकि मैंने लास्ट वीडियो में जैसे हमारा AWS में हमने ऑटो स्केलिंग का टॉपिक किया था तो वहाँ पे भी मैंने आपको कवर किया था। बट थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पे भी बता देता हूँ। मान लो जैसे कि कोई भी बड़ी कंपनी है, फ्लिपकार्ट है, या फिर कोई भी गवर्नमेंट की वेबसाइट ले लो, मान लो किसी भी एसएससी की ले लो, कोई भी साइट है, और एसएससी ने मान लो कोई वैकेंसी निकाल दी है, ठीक है, तो वो जो टाइम पीरियड होता है जब वो फॉर्म फिल करने का टाइम देते हैं, मान लो दस दिन का देते हैं, पंद्रह दिन का देते हैं, तो उस टाइम पे वो सर्वर्स के ऊपर वर्कलोड काफ़ी बढ़ जाता है। ठीक है, तो उस वर्कलोड को रिड्यूस करने के लिए या फिर नॉर्मली हैंडल करने के लिए वहाँ पे हम ऑटो स्केलिंग का यूज करते हैं, ताकि वहाँ पे जितने भी यूजर आएंगे तो वो सर्वर अपने आप ऑटो स्केलिंग करता रहेगा। मतलब जैसे ही सर्वर पे लोड बढ़ेगा तो वो ऑटोमेटिक एक सर्वर configure कर देगा, या फिर जो करंट हमारा सर्वर चल रहा है उसी की कॉन्फ़िगरेशन वो मान लो सीपीयू और मेमोरी जो अभी लो है उसको हाई कर देगा। ठीक है, तो वो दो प्रकार की ऑटो स्केलिंग करते हैं, वो मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, तो उस पर्पज के लिए हम ऑटो स्केलिंग यूज करते हैं। सेम चीज़ अगर मान लो कोई फ्लिपकार्ट में है या अमेजोन में, जैसे कभी कोई सेल लगती है, ठीक है, तो सेल का टाइम पीरियड होता है दो से तीन दिन के लिए लगती है। तो उस करंट टाइम पीरियड के लिए क्या होता है कि मान लो दो से तीन दिन के लिए मेरी सेल लगी है और उसके बाद मैं चाहता हूँ कि मेरे सर्वर नॉर्मल रहे, तो वहाँ पे हम ऑटो स्केलिंग यूज करते हैं कि जब भी जैसे ही मेरे सर्वर पे लोड बढ़ेगा वो ऑटोमेटिक वो एक नए सर्वर्स बनाता रहेगा और उस जो मेरा लोड बढ़ रहा है उसको वो एक दूसरे सर्वर पे मतलब नॉर्मली मैनेज करने के लिए उनको हैंड मतलब डिवाइड करता रहेगा एक दूसरे सर्वर पे। मान लो सेवेंटी परसेंट उस पर चला गया, सेवेंटी परसेंट वर्कलोड उस पर चला गया, उससे क्या होता है वो सर्वर्स पे ज़्यादा लोड नहीं पड़ने देता है।
ठीक है, तो इसी प्रकार से होता है कि जैसे ही वो सर्वर लोड मेरा वापस नॉर्मल आ जाता है, मान लो सेवेंटी परसेंट सी पी यू था मेरा, तो मैंने एक नया सर्वर बना दिया, उस पर भी सेवेंटी परसेंट गया, तो फिर एक और नया सर्वर बना दिया, और जैसे ही मेरा वर्कलोड सेवेंटी परसेंट से ट्वेंटी परसेंट या थर्टी परसेंट पे आ जाता है तो वो ऑटोमेटिक क्या करेगा, एक सर्वर को अपने आप डिलीट कर देगा, टर्मिनेट कर देगा। जो हम डिफॉल्ट कॉन्फ़िगरेशन रखेंगे वो उस पर आ जाएगा लास्ट में जाके। तो आज हम वो चीज़ करके देखेंगे। ठीक है, तो उसके लिए हम चलते हैं अपने एजूर कंसोल पे चलते हैं। मैं लॉगिन कर लेता हूँ यहाँ पे एजूर पोर्टल पे। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे एजूर पोर्टल पे लॉगिन कर लिया है। एजूर पोर्टल पे लॉगिन करने के बाद आपको क्या करना होगा, तो हमने यहाँ पे एजूर पोर्टल पे लॉगिन कर लिया है। तो उसके बाद अगर आपने मान लो वही सर्विस, मान लो जो मैं बोल रहा हूँ आपको ऑटो, ऑटो स्केलिंग, जो Virtual Machine Scale Set भी बोलते हैं जिसको, अगर आपने वो सर्विस रिसेंटली यूज़ की है तो आपके वो एजूर सर्विसेज में रिसेंट आइटम में आपको दिखा देगा। ठीक है, होम स्क्रीन पे ऐड हो जाता है वो। और अगर आपने वो नहीं यूज़ किए तो आप क्या करेंगे, आप या तो यहाँ पे सर्च कर, सर्च कर लीजिए यहाँ पे Virtual Machine Scale Set, ये नीचे आपको दिखा रहा है यहाँ पे देखिए, आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपको सेम विंडो में लेके जाएगा। ठीक है, अभी मेरे पास कोई Virtual Machine Scale Set नहीं है। अगर आप यहाँ पे जाओगे और यहाँ पे ऑल सर्विसेज में जाके सर्च करते हो तो यहाँ पे भी आपको वो ऑप्शन दे देगा directly Virtual Machine Scale Set. ये देखिए राइट साइड में आपको यहाँ पे शो कर रहा है। ठीक है, अगर यहाँ पे भी आपको जाने की जरूरत नहीं तो आप अगर ऑल सर्विसेज में यहाँ पे कंप्यूटर के अंदर जाओगे तो यहाँ पे ही आपको शो कर देगा Virtual Machine Scale Set के नाम से। ठीक है, अब हम Virtual Machine Scale Set को ओपन करते हैं। ठीक है, अभी मेरे पास कोई Virtual Machine Scale Set नहीं है तो हम क्या करते हैं, हम क्रिएट कर लेते हैं यहाँ पे एक। ठीक है, अब मेरा क्या है यहाँ पे देखिए, अभी हम आ, मैंने जैसे भी आपको बताया कि जब भी हम कोई सर्विसेज कोई रिसोर्स क्रिएट करते हैं अपने एजूर पोर्टल पे, दो चीज़ें वो मैंडेटरी पूछता है, वो आता है आपका सब्सक्रिप्शन और रिसोर्स ग्रुप। ठीक है, सब्सक्रिप्शन ऑटोमेटिक बोलेगा अगर आपके पास एक ही सब्सक्रिप्शन है, अगर आपके पास मल्टीपल है तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। रिसोर्स ग्रुप आपके पास अगर है पहले से आप उसको सेलेक्ट कर सकते हो, अदरवाइज आप नया क्रिएट कर लीजिए। ठीक है, मैं यहाँ पे नया क्रिएट कर देता हूँ आर जी जीरो वन के नाम से। ओके करते हैं। उसके बाद Virtual Machine Scale Set का नाम पूछते हैं कि आपको क्रिएट कहाँ पे करना है। ठीक है, तो मैं यहाँ पे दे देता हूँ क्रिएट नाम दे देता हूँ Virtual Machine Scale Set का नाम हम देते हैं यहाँ पे demo स्केल सेट। ठीक है, तो ये नाम इसने ले लिया। अब उसके पास बोलता है वो रीजन कि किस रीजन के अंदर आपको वो स्केल सेट configure करना है, यूएस वेस्ट यूएस में करना है, ईस्ट यूएस में करना है। ठीक है, तो उसके बाद देखिए जैसे हम ऑटो स्केलिंग में रीजन सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे जो अवेलेबिलिटी जोन का ऑप्शन देता है वो सारे रीजन में अवेलेबल नहीं है आपको। ठीक है, तो वो या तो अगर आपको चेक करना है तो आप यहाँ पे view location the support availability zone यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। ठीक है, यहाँ पे आपको वो सारे लोकेशन दिखा देगा। ठीक है, मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे इसको सेंट्रल इंडिया ले लेता हूँ।
ठीक है, तो यहाँ पे ये आपको दिखा देगा कि हाँ यहाँ पे आपका अवेलेबिलिटी जोन है, यहाँ पे आप इसको अगर अवेलेबिलिटी जोन में कॉन्फ़िगर करना चाहते हो तो कॉन्फ़िगर कर सकते हो। ठीक है, वहाँ पे कितने जोन्स आपको लेने हैं वो आप पे डिपेंड करता है, आपको वन में रखना है, टू में रखना है, थ्री में रखना है, तो वो उतने जोन के अंदर उसकी ऑटो स्केलिंग को कॉन्फ़िगर कर देगा। मतलब एक जोन यहाँ पे आपका इंडिया में रख रहा है, दूसरा यूएस में रख देगा, तो वो वैसे करेगा। ठीक है, तो मैं अभी क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे अवेलेबिलिटी जोन को नन रहने देता हूँ, सेलेक्ट नहीं करते हम। मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में करके दिखाऊंगा कि हम वो कैसे करते हैं अवेलेबिलिटी जोन के साथ। ठीक है, उसके बाद आता है आपका ऑर्केस्ट्रेशन मोड की, मतलब आपको किस मोड में आपका ये जो ऑटो स्केलिंग आप कॉन्फ़िगर कर रहे हो। ठीक है, uniform optimize for large scale stateless workload with identical instance. ठीक है, और दूसरा होता है flexible, achieve high availability at scale set with identity और मल्टीपल वर्चुअल मशीन्स। तो यहाँ पे वो मल्टीपल वर्चुअल मशीन क्रिएट करता जाएगा। तो आप जो भी आप लेना चाहते हो आप यहाँ पे ले सकते हो। मैं मान लो फ्लेक्सिबल लेता हूँ यहाँ पे कि अपने आप वो स्केल बढ़ाता रहेगा। ठीक है, उसके बाद सिक्योरिटी टाइप आपको क्या रखनी है, आपको स्टैंडर्ड रखना है या फिर ट्रस्ट लॉन्च वर्चुअल मशीन्स रखना है, तो आपको बहुत सारी देता है यहाँ पे आपको। ठीक है, मैं यहाँ पे अभी इसको स्टैंडर्ड ले रहा हूँ, कुछ चेंज करने नहीं रहा। ठीक है, उसके बाद आपको यहाँ पे इंस्टेंस जो हम आ, मतलब स्केल सेट के अंदर सर्वर यूज करेंगे, इमेज यूज करेंगे, विंडोज यूज करेंगे, वो कौन सा यूज करना है आपको। यहाँ पे linux यूज करना है, विंडोज यूज करना है, सर्वर्स यूज करना है, तो वो हम यहाँ पे इमेज सेलेक्ट करेंगे। तो मैं यहाँ पे ले रहा हूँ server 2012 R2 data center. ठीक है, उसके बाद जो हमारा जो हम सर्वर बना रहे हैं उसकी कॉन्फ़िगरेशन क्या रखनी है आपको। ठीक है, मैं अभी बेसिक कॉन्फ़िगरेशन ले रहा हूँ, अगर आप हाई लेना चाहते हो तो यहाँ पे सी ऑल साइज में जाके आप चेंज कर सकते हो। यहाँ पे भी कुछ साइज आपको शो करेगा, यहाँ से भी आप चेंज कर सकते हो। तो मैं भी बेसिक कॉन्फ़िगरेशन ले रहा हूँ। ठीक है, उसके बाद आप यहाँ पे यूजर नेम पूछेगा कि आपको यूजर नेम किस नाम से रखना है, तो मैं यहाँ पे स्टडी यूजर नेम ले लेता हूँ और पासवर्ड डाल देता हूँ। यहाँ पे जो भी आपको रखना है आप वो पासवर्ड डाल दीजिए। ठीक है, मैंने यहाँ पे पासवर्ड डाल दिया, यहाँ पे पासवर्ड वेरीफाई हो गया, दोनों जगह पे सेम पासवर्ड है। अगर आपको यहाँ पे मिसमैच होता है तो आपको यहाँ पे एरर शो कर देगा। उसके बाद लाइसेंसिंग पूछता है आपको, यहाँ पे आप ऑलरेडी है बोलते हैं तो आपको यहाँ पे टिक मार्क कर दीजिए, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। माइक्रोसॉफ्ट ऑटोमेटिक आपको यहाँ पे 49% विद लाइसेंस की ऑलरेडी एज्योर हाइब्रिड बेनिफिट्स, मतलब वो कुछ डिस्काउंट्स के साथ आपको उस टाइम के लिए लाइसेंस फ्री लाइसेंस प्रोवाइड कर देगा। तो आपको मतलब कहीं से बाहर से परचेज करने की जरूरत नहीं, आप यहीं से यूज कर सकते हो। ठीक है, उसके बाद डिस्क, डिस्क में यहाँ पे स्टैंडर्ड लेता हूँ, क्योंकि अगर मैं यहाँ पे प्रीमियम लेता हूँ या फिर एच एस डी लेता हूँ तो एच एस डी थोड़ी स्लो होती है, स्टैंडर्ड एस एस डी मैंने आपको बताया थोड़ा मीडियम होती है, मतलब स्पीड भी अच्छी मिलती है आपको यहाँ पे, कॉस्ट वाइज भी थोड़ी सी लेस होती है, पर प्रीमियम में आपको स्पीड अच्छी मिलती है बट कॉस्ट भी हाई होती है यहाँ पे। तो मैं यहाँ पे स्टैंडर्ड एस एस डी ले रहा हूँ। डिस्क इंक्रिप्शन अगर आप यहाँ पे रखना चाहते हो तो आप रख सकते हो, अदरवाइज आप यहाँ पे डिफॉल्ट सेटिंग छोड़ दीजिए। उसके बाद आपको कुछ चेंज करने की जरूरत नहीं, नेक्स्ट करेंगे हम। नेक्स्ट पे जाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको रिसोर्स ग्रुप पूछ रहा है। ठीक है, रिसोर्स ग्रुप में आपको का वही रहेगा। अब यहाँ पे आपका जो ये रीजन है, आपको जो मतलब जो हमने सर्वर क्रिएट किया है मतलब उसको आप यहाँ पे क्रिएट निक पे क्लिक कीजिए। अगर आपको कुछ चेंज करना है तो आप यहाँ पे चेंज कर दीजिए इसके अंदर।
ठीक है, अभी देखिए ये प्राइवेट आईपी पूछ रहा है, पब्लिक आईपी इसमें क्या है, नन है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे पब्लिक आईपी रख देता हूँ और हमें यहाँ पे आरडीपी पोर्ट अलाउ कर देते हैं क्योंकि हमें आरडीपी लेना पड़ेगा इसका टेस्ट करने के लिए। ठीक है, तो हम इस पर आरडीपी अलाउ कर देते हैं और इसको इनेबल कर देते हैं। अगर आप डिफॉल्ट सिर्फ प्राइवेट रखना चाहते हो तो आप प्राइवेट रहने दीजिए और नन पब्लिक को नन कर दीजिए। ठीक है, मैंने यहाँ पे पब्लिक भी दे दिया और प्राइवेट भी दे दिया। ठीक है, उसके बाद हम इसको चेक मार्क कर देंगे और यहाँ पे नेक्स्ट जाएंगे। तो नेक्स्ट में यहाँ पे ये आपको ये ऑटो स्केलिंग का फीचर ऑप्शन दे देगा कि आपको जो ऑटो स्केलिंग कॉन्फ़िगर करनी है तो उसमें क्या चीज़ें सेटिंग्स रखनी है। ठीक है, अब ये इनिशियल इंस्टेंस काउंट पूछता है कि आपको जो आपकी इंस्टेंस होंगी मिनिमम कितनी इंस्टेंस होनी चाहिए, मतलब जो आपका ऑटो स्केलिंग स्टार्ट होगा वहां पे आपको कितनी कम से कम Virtual Machine मिलनी चाहिए। तो मैंने यहाँ पे दो लिखा है, अगर आप यहाँ पे दो लिखोगे तो दो आपकी मिनिमम Virtual Machine चलती रहेंगी। अगर एक टर्मिनेट होती है, डिलीट होती है किसी रीजन से, आप डिलीट करते हो तो ऑटोमेटिक एक और Virtual Machine वो लॉन्च कर देगा आपका। ठीक है, तो मैं यहाँ पे दो रख रहा हूँ, अगर आप यहाँ पे ज़्यादा भी रखना चाहते हो तो यहाँ पे ज़्यादा भी बढ़ा देगा। ठीक है, बट मैं आपको दो रख के दिखा रहा हूँ। यहाँ पे स्केलिंग पॉलिसी पूछता है आपको मैनुअल रखनी है या कस्टम करनी है। तो कस्टम में आप यहाँ पे ही सारी सेटिंग सेट कर सकते हो। मैनुअल करोगे तो आप क्या करोगे, मैनुअल में करने के बाद आपको यहाँ पे सेटिंग चेंज करने का ऑप्शन नहीं देगा, बट जब आप वहाँ पे आपका ये ऑटो स्केलिंग कॉन्फ़िगर कर दोगे तो वहाँ पे आपको जाके चेंजिंग करनी पड़ेगी, पॉलिसीज कॉन्फ़िगर करनी पड़ेगी। तो मैं आपको क्या करता हूँ, मैं यहीं पे करके दिखा देता हूँ आपको कस्टम में। नेक्स्ट वीडियो में हम मैनुअल करने के बाद उस पर हम कस्टम पॉलिसीज कैसे लगाएंगे वो कर वो सब मैं करके आपको दिखाऊंगा। ठीक है, हम यहाँ पे कस्टम में जाते हैं। कस्टम में जाने के बाद फिर देखिए सेम चीज पूछता आपसे, मिनिमम नंबर ऑफ इंस्टेंसेस, कितने नंबर ऑफ इंस्टेंसेस रखना चाहते हो मिनिमम। यहाँ पे अभी एक है तो मैं इसको दो कर देता हूँ। मैक्सिमम नंबर ऑफ इंस्टेंसेस कितनी रखनी है आपको, यहाँ पे आपके पास दस दे रखा है आपने, अगर कम करनी है तो आप कम कर दीजिए, अगर दस रखना है तो दस कर दीजिए। आप यहाँ पे मैं मैक्सिमम पाँच दे देता हूँ कि मतलब मिनिमम मेरे पास दो इंस्टेंस रहेंगी, बट जैसे मेरा सर्वर का लोड बढ़ता जाएगा मैक्सिमम पाँच तक मेरे पास Virtual Machine क्रिएट हो जाए, उससे ज़्यादा क्रिएट ना हो। ठीक है, तो वो जो नंबर आप यहाँ पे डालोगे वो इतनी ही इंस्टेंस क्रिएट करेगा, उससे ज़्यादा नहीं करेगा। ठीक है, उसके बाद आता है आपके यहाँ पे स्केल आउट। स्केल आउट का मतलब क्या होता है कि जब आपकी किसी भी सर्वर पे यूटिलाइजेशन होता है, जब आपका सर्वर मान लो मेरे सर्वर पे सत्तर परसेंट लोड आ गया सर्वर पे, तो वो क्या करेगा, एक और Virtual Machine लोड कर देगा। तो scale set वही होता है। स्केल आउट में क्या करेगा, स्केल आउट जैसे ही हमारा सीपीयू यूटिलाइजेशन पचहत्तर परसेंट, सेवेंटी फाइव परसेंट से ऊपर जाएगा तो वो ऑटोमेटिक एक नई Virtual Machine क्रिएट कर देगा। ठीक है, उसके लिए हमें यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन देनी है कि हाँ भाई क्या देना है। तो यहाँ पे सीपीयू थ्रेशोल्ड दिया है इसने सेवेंटी फाइव परसेंट कि हाँ भाई जैसे मेरा सीपीयू यूटिलाइजेशन सेवेंटी फाइव परसेंट जाता है। ड्यूरेशन क्या है, ड्यूरेशन यहाँ पे दस मिनट दे रखा है, मतलब अगर, अ, कंटिन्यू दस मिनट तक मेरे सर्वर पे यूटिलाइजेशन है जो सीपीयू का वो सेवेंटी फाइव परसेंट रहता है तो ऑटोमेटिक वो एक और नई Virtual Machine लॉन्च कर दे। ठीक है, अब ये दस मिनट तक होता है कि दस मिनट में मेरा सर्वर बैठ भी जाएगा क्योंकि वर्कलोड ज़्यादा हो जाएगा उस पर। तो मैं यहाँ पे दस मिनट की बजाय यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं दो मिनट कर देता हूँ।
ठीक है, वैसे तो कंपनी में पॉलिसीज के अकॉर्डिंग यहाँ पे देखिए बिटवीन क्या कह रहा है कि मिनिमम फाइव एंड मैक्सिमम आप सिक्सटी रख सकते हो यहाँ पे। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, फाइव कर देता हूँ इसको, ठीक है। तो मतलब यहाँ पे पाँच मिनट तक वो सीपीयू का वो लोड चेक करेगा कि हाँ भाई लोड कितना है। अगर सेवेंटी फाइव परसेंट से ज़्यादा लोड रहता है उस पर तो वो ऑटोमेटिक एक नई वर्चुअल मशीन लॉन्च कर देगा। तो मैं अभी क्या करता हूँ, इसको demo पर्पज के लिए सिक्सटी परसेंट लोड कर देता हूँ, ठीक है, ताकि आपको थोड़ा सा जल्दी हमारा प्रैक्टिकल कंप्लीट कर सके, हम टेस्टिंग कर सके, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, ड्यूरेशन हमने फाइव मिनट रखा है, number of instances to increase by, कितने इंस्टेंस इंक्रीज करने हैं उसको, एक और वर्चुअल मशीन वो इंक्रीज कर देगा, ठीक है। उसके बाद हमारा स्केल इन होता है। स्केल इन होता है मतलब कि जो मेरे सर्वर पे मैंने एक और सर्वर लॉन्च किया था कि कितनी कंडीशन में सेट करूंगा कि उसके बाद जैसे सर्वर सीपीयू का यूटिलाइजेशन नॉर्मल आ जाता है, उस सीपीयू उस रेंज तक सीपीयू यूटिलाइजेशन आने के बाद जो मेरी एक नई वर्चुअल मशीन क्रिएट हुई थी वो ऑटोमेटिक डिलीट हो जाए, टर्मिनेट हो जाए, ताकि मुझे उसके बाद बिलिंग ना करनी पड़े उसके बाद जैसे नॉर्मल आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे सीपीयू थ्रेशोल्ड क्या रखा है इसने ट्वेंटी फाइव परसेंट, तो मैं ट्वेंटी फाइव परसेंट की बजाय अभी इसको थर्टी फाइव परसेंट कर देता हूँ, ठीक है। कि जैसे ही thirty five percent CPU utilization आ जाएगा नॉर्मल सर्वर पे, तो उसके बाद जो हमने एक वर्चुअल मशीन लॉन्च की है या फिर हमारे मिनिमम से एक्स्ट्रा जितने भी वर्चुअल मशीन लॉन्च है वो उनको टर्मिनेट करता जाए, मिनिमम दो पे आ जाएगा लास्ट में वो, ठीक है। Number of instance to decrease by, यहाँ पे अभी वो वन है, अगर आप यहाँ पे दो करना चाहते हो तो दो भी कर देगा, टू को भी कर देगा, बट मैं भी ये नंबर ऑफ वन ही रख रहा हूँ, ठीक है। नंबर ऑफ वन रखते हैं। डायग्नोस्टिक लॉग, अगर आपको यहाँ पे चाहते हो कि जो आपके डायग्नोस्टिक लॉग्स वगैरह ऑटो स्केलिंग के हैं वो आप यहाँ पे कॉन्फ़िगर करना चाहते हो तो आप यहाँ पे कॉन्फ़िगर कर सकते हो, बट अभी मुझे नहीं कॉन्फ़िगर करना है, मैं अभी ये सेटिंग हम बाद में देखेंगे सारे के सारे। मेन पॉइंट ये है हमारा, ठीक है। स्केल इन पॉलिसी आपकी यहाँ पे है, आपकी scale in policy configure the order in which virtual machine are selected for deletion during scale in operations, ठीक है। यहाँ पे हमें कुछ चेंज करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे दे भी रहा है scale in policy is not supported for virtual machine scale set with flexible orchestration mode. ये कह रहा है कि फ्लेक्सिबल ऑर्केस्ट्रेशन मोड जो हमारा है उसके साथ ये स्केल इन पॉलिसी को सपोर्ट नहीं करता है, ठीक है। मतलब यहाँ पे हम एक और पॉलिसीज होती है वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में करके दिखाऊंगा कैसे होगी, तो वो हम देखेंगे, ठीक है। अभी मैं यहाँ पे इसको नेक्स्ट करता हूँ। मैनेजमेंट में जाते हैं, यहाँ पे मैनेजमेंट में मैं नॉर्मल बूट डायग्नोस्टिक डिसेबल कर देता हूँ। ये आपकी नॉर्मल वही सेटिंग रहेंगी जो आप अपनी सी जब आप एक नॉर्मल वर्चुअल मशीन क्रिएट करते हो तो वो वहाँ पे आती है, ठीक है। हेल्थ अगर आपको यहाँ पे इनेबल एप्लीकेशन हेल्थ मॉनिटरिंग करना है तो आप यहाँ से इनेबल कर सकते हो, वो मॉनिटर करता रहेगा उसको। एडवांस में जाना है यहाँ पे आपको अगर कुछ कॉन्फ़िगर करना है तो आप यहाँ पे कॉन्फ़िगर कर सकते हो। मतलब यहाँ पे ये एक्सटेंशन के थ्रू होता है, मतलब आपको कुछ स्क्रिप्ट के थ्रू अपने सर्वर्स के ऊपर कुछ सर्विसेज कोई इंस्टॉल करनी है, कोई सर्विसेज स्टार्ट करनी है, तो वो सब आप यहाँ से कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट में जाएंगे, नेक्स्ट पे जाने के बाद ठीक है, तो यहाँ पे अभी टैग में हमने कुछ डाला नहीं, अगर आप यहाँ पे डालना चाहते हो तो टैग डाल सकते हो, बट अभी मैं कुछ नहीं डाल रहा, हम डिफॉल्ट सेटिंग छोड़ रहे हैं। यहाँ पे रिव्यू कर लेते हैं इसको, जो हमने सेटिंग्स की हैं वो हमने क्या क्या किए हैं वो आपको यहाँ पे चेक कर सकते हो आप यहाँ पे। ठीक है, जो हमारी सारी की सारी सेटिंग्स आपको यहाँ पे रिव्यू में दिखा देगा। अगर आपको कुछ चेंज करना है तो आप डायरेक्ट यहाँ से आपको अपने या तो आप डायरेक्ट उस पर क्लिक कर दीजिए, जैसे नेटवर्किंग में कुछ चेंज करना है तो नेटवर्किंग में, या फिर आप परवेज पे क्लिक करके आप वहाँ पे चले जाइए, तो वहाँ से भी आप उसको चेंज कर सकते हैं। बट अगर आप ये आपको कुछ चेंज नहीं करना है तो आप यहाँ पे डायरेक्ट क्रिएट पे क्लिक कर दीजिए और हम इसको क्रिएट होने देते हैं। अभी क्रिएट होने के लिए थोड़ा सा टाइम लगेगा, मतलब दो से चार मिनट पाँच मिनट, ज़्यादा टाइम नहीं लगाएगा। तो जब तक ये क्रिएट होता है हम तब तक वेट कर लेते हैं थोड़ा सा। और जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ, जब भी कोई रिसोर्स क्रिएट होता है हमारा एज्योर के अंदर तो बाय डिफ़ॉल्ट पांच चीज़ें क्रिएट करता है आपका Virtual Machine के लिए, मतलब इंटर नेटवर्क कार्ड क्रिएट करेगा निक, और आपका देखो <clears throat> यहाँ पे वर्चुअल नेटवर्क आ गया ऑटोमेटिक, ये क्रिएट करता है by default. Network security group भी क्रिएट करता है, जो हम मतलब अपनी पॉलिसी जो Virtual Machine बना रहे हैं उसके ऊपर वो जो हम रूल्स configure कर रहे हैं, मतलब जो पोर्ट्स हम अलाउ कर रहे हैं, डिनाई कर रहे हैं, वो नेटवर्क सिक्योरिटी ग्रुप में आ जाता है आपका। ठीक है, उसके बाद जैसे अभी हम Virtual Machine scale set configure करें तो यहाँ पे Virtual Machine scale set का ऑप्शन आ रहा है, आपको क्रिएट करता है। ठीक है, ऐसे ही आपका यहाँ पे ये वो देगा आपको स्टोरेज अकाउंट क्रिएट करेगा, जो हमारा स्टोरेज होगा, जैसे Virtual Machine क्रिएट कर रहे हैं तो हम उसके लिए तो वेट कर लेते हैं थोड़ा सा, अभी ये क्रिएट हो रहा है तो हम थोड़ा वेट करते हैं, उसके बाद हम आपको नेक्स्ट प्रैक्टिस पे दिखाएंगे कि हम कैसे कर क्या कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारा जो ऑटो स्केलिंग रिसोर्स है जो हमने अभी क्रिएट किया है ग्रुप, वहाँ पे हमारा क्रिएट हो गया। तो गो टू रिसोर्स पे हम क्लिक करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे बाय डिफॉल्ट आपको जो डिफॉल्ट हमारा होम सेटिंग होती है, होम पेज होता है हमारा demo स्केल, जो स्केल सेट के नाम से हमने ऑटो स्केलिंग यहाँ पे configure किया Virtual Machine scale set, तो उसकी डिफॉल्ट सेटिंग आपको यहाँ पे शो करता है। जैसे हमने रिसोर्स ग्रुप क्या लिया है, स्टेटस क्या है, टू आउट ऑफ टू सक्सेस्ड है, मतलब हमने दो Virtual Machine ली है और दोनों के दोनों सक्सेस क्रिएट हो चुकी है। यहाँ पे लोकेशन हमने क्या रखी है, सब्सक्रिप्शन क्या है, हमारी सब्सक्रिप्शन आईडी क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम क्या रखा है हमने, स्टैंडर्ड साइज क्या रखा है उसका, और यहाँ पे आपको पब्लिक आईपी भी शो नहीं कर रहा है क्योंकि ये आपका स्केल सेट है, ये आपका Virtual Machine नहीं है। ठीक है, उसकी अगर और डिटेल्स में जाना है आपको तो यहाँ पे आपको डिटेल्स में शो कर देगा। नेक्स्ट चीज होती है आपकी एक्टिविटी लॉग्स वगैरह, मैं आपको ये नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, आपको थोड़े मतलब वन बाय वन बताएंगे सारी चीजें। अभी जो हमने इंस्टेंस क्रिएट किए तो अगर आपको वो चेक करना है तो आप यहाँ पे ऑटो स्केलिंग के लेफ्ट साइड में जाएंगे और यहाँ पे अगर सेटिंग के अंदर देखिए आपको एक इंस्टेंस का ऑप्शन शो कर रहा है, तो हम इंस्टेंसेस पे क्लिक करेंगे तो जितने इंस्टेंसेस हमने लॉन्च करवा रखे हैं आपको वो यहाँ पे इंस्टेंस दिखाएगा, उनके नाम दिखाएगा। तो अभी हमारे पास दो इंस्टेंस हैं यहाँ पे क्रिएट हो रखे हैं ऑटोमेटिक, और ये सक्सीड है, रनिंग में है दोनों के दोनों। अगर आपको इन दोनों Virtual Machine की डिटेल चेक करनी है तो आप यहाँ पे वन बाय वन क्लिक करके चेक कर सकते हो।
ठीक है, ये आपकी एक Virtual Machine की डिटेल है, ये पब्लिक आईपी है, ये उसकी सारी सेटिंग्स आपको जो दिखा रहा है। ठीक है, तो अगर मैं वापस जाता हूँ तो मैं दूसरी Virtual Machine पे क्लिक, ऐसे दूसरे इंस्टेंस पे क्रिएट चेक क्लिक करूँगा तो दूसरी इंस्टेंस की आपको डिटेल शो कर देगा। ठीक है, जो हमने स्केलिंग पॉलिसी लगा रखी है, स्केलिंग के अंदर जाएँगे आप, यहाँ पे स्केलिंग पॉलिसी के बारे में आपको बताएगा। हमने अभी कस्टम पॉलिसीज लगा रखी है, मैनुअल नहीं की थी, तो हमने यहाँ पे कस्टम पॉलिसी लगाई थी और कस्टम पॉलिसीज में हमने जो जो यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन दे रखी है आपको वो सारी शो करेगा। ठीक है, तो जैसे यहाँ पे सिक्सटी परसेंट और थर्टी फाइव परसेंट रखा था हमने, अगर आपको यहाँ पे और रूल ऐड करना चाहते हो तो आप रूल ऐड कर सकते हो। ठीक है, ऐड स्केल कंडीशन आप करना चाहते हो तो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। तो मैं आपको वो सारी चीज़ें करके दिखाऊंगा। अभी यहाँ पे देखिए आपको क्या दिखा रहा है, जैसे scale based on a matrix, यहाँ पे हमने रखा है सीपीयू यूटिलाइजेशन, जैसे मिनिमम अपने इंस्टेंस यहाँ पे रखा हुआ है। अभी अभी ये मैं मतलब हमने कॉन्फ़िगर ऑलरेडी कर रखा है, मैं कॉन्फ़िगर नहीं कर रहा हूँ, ये हमारी स्केल पॉलिसीज है। बट अगर आप यहाँ पे चाहो तो यहाँ पे कर सकते हो। यहाँ पे आपको एक और ऑप्शन दे दिया है कि अगर आप एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड के लिए करना चाहते हो, मान लो जैसे अभी स्टार्ट डेट मेरी छब्बीस तारीख है, इस टाइम से इस टाइम के बीच में छब्बीस तारीख को ही इस टाइम से इस टाइम के बीच में मैंने सेल लगा रखी है, तो उस टाइम के बीच में मुझे मेरे इस जो कॉन्फ़िगरेशन में रखना चाहता हूँ, जो पॉलिसीज में लगाना चाहता हूँ, मैं वो यहाँ पे कॉन्फ़िगर कर सकता हूँ। तो हम नेक्स्ट, नेक्स्ट videos में हम सारी की सारी चीज़ें करेंगे। ठीक है, जैसे scale to specific instance type पे करते हो तो यहाँ पे भी आपकी सारी चीज़ें वही आएंगी, इंस्टेंस टाइप की डिटेल्स आपको ये डालोगे। और अगर आपको रिपीट स्पेसिफिक डेज पॉलिसीज करनी है तो आप यहाँ पे शेड्यूल्स भी लगा सकते हो उसके लिए। ठीक है, बट अभी हम ये सेटिंग नहीं कर रहे तो मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। जो हमने कॉन्फ़िगर किया हम उसी सेटिंग के साथ चलेंगे यहाँ पे। ठीक है, मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ। उसके बाद जो हमने यहाँ पे डिस्क में कॉन्फ़िगरेशन ले रखी है, डिस्क की आपको वो शो करेगा, ऑपरेटिंग सिस्टम जो हमने ले रखा है और जो हमारे, अ, सर्वर्स की साइज है जो हमने सर्वर ले रखा है उसकी कॉन्फ़िगरेशन हमने क्या रखी है, बी वन स्टैंडर्ड पर रखी हुई है हमने, तो वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे शो कर देता है। तो पूरी इसकी डिटेल्स हमें चेक करने के लिए अगर आपको चेक करनी है तो वन बाय वन आपको बहुत सारे टॉपिक ऑप्शंस देता है यहाँ पे, हम आप उनको चेक कर सकते हैं। तो मैं आपको अभी जो मेन चीज़, जो हमारे मेन ऑप्शन होते हैं, टॉपिक्स होते हैं जो इसके अंदर, वो मैंने आपको बता दिए। स्केलिंग यहाँ पे हम कॉन्फ़िगर करते हैं, जो इंस्टेंसेस जो है हमारी वो आपको यहाँ पे शो करेंगी, और जो आपका मेन स्केल सेट का मेन डैशबोर्ड होता है, मेन स्क्रीन होती है, वो आपकी ये होती है। ठीक है, तो अभी हमें क्या करना है, हमें अपनी इंस्टेंस जैसे मेरी अभी यहाँ पे दो चल रही हैं और जो हमने अपनी कॉन्फ़िगरेशन जो हमने मतलब रूल सेट किया है स्केलिंग के लिए वो वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है, उसको चेक करने के लिए आप क्या करेंगे, मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, अपनी, अ, सर्विस होम पे जाता हूँ और यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, Virtual Machine, हाँ ये दे रहा है मुझे यहाँ पे, तो मैं Virtual Machine को ओपन कर लेता हूँ यहाँ पे। और जो मेरी Virtual Machine जो हमने स्केल सेट के अंदर आपको दिखा रहा है वो दोनों Virtual Machine आपको यहाँ पे भी शो करेगा। तो मैं वन बाय वन करके दोनों Virtual Machine को खोल लेता हूँ, ओपन कर लेता हूँ यहाँ पे, और उनको अपने पब्लिक आईपी के थ्रू मैं एक्सेस करूंगा, अभी रिमोट लूंगा उन दोनों का।
ठीक है, और हम उस पर एक स्क्रिप्ट रन करेंगे जिससे सीपीयू यूटिलाइजेशन थोड़ा सा हाई चला जाए और वो यहाँ पे हम चेक कर पाए कि हमारे पास जो हमने सीपीयू यूटिलाइजेशन के लिए जो हमने स्केलिंग पॉलिसी लगा रखी है, उस स्केलिंग पॉलिसीज की जो थ्रेश होल्ड जो हमने कॉन्फ़िगर की है, उस थ्रेश होल्ड पे जाए क्या वो उस पर सीपीयू को इंक्रीज करेगा या नहीं करेगा, तो वो चीज़ हम यहाँ पे चेक करेंगे। ठीक है, तो मैं क्या करता हूँ, एक बार सर्वर पे लॉगिन कर लेता हूँ। यहाँ पे पब्लिक आईपी कॉपी करते हैं, हम यहाँ पे M S T S C ले लेते हैं, इनका रिमोट ले लेते हैं। आरडीपी पोर्ट हमने अलाउ कर रखा है ऑलरेडी। यहाँ पे हम यूजर नेम पासवर्ड डालेंगे जो हमने सेट कर रखे हैं दोनों पे। इसको हम येस कर देते हैं। ये जब तक लॉगिन होता है मैं दूसरे सर्वर का और लॉगिन कर लेता हूँ। इसका पब्लिक आईपी लेते हैं, एम एस टी एस सी ले लेते हैं हम इसका भी, स्टडी येस कर देते हैं हम, इसको भी लॉगिन होने देते हैं। ठीक है, देखते हैं दूसरा सर्वर हमारा लॉगिन हुआ है कि नहीं हुआ है। तो ये हमारा सर्वर, एक सर्वर हमारा लॉगिन हो गया है, येस कर देता हूँ मैं इसको। ठीक है, एक सर्वर मेरा ये हो गया, दूसरा सर्वर मेरा ये हो गया जो हमने इसकी कॉन्फ़िगरेशन ले रखी है। अब मुझे क्या करना है, मैं दोनों सर्वर के ऊपर एक बैच फाइल रन करूंगा, स्क्रिप्ट रन करूंगा, जिससे मेरा सीपीयू यूटिलाइजेशन ऑटोमेटिक हाई चला जाएगा। और जैसे ही सीपीयू यूटिलाइजेशन मेरी थ्रेशोल्ड जो मैंने 60% की थ्रेशोल्ड रूल कंडीशन लगाया है स्केलिंग पॉलिसीज के अंदर, उससे हाई जाएगा दोनों सर्वर के ऊपर, तो वो ऑटोमेटिक एक थर्ड ई सी टू मतलब एक वर्चुअल मशीन और क्रिएट कर देगा। तो मैं आपको यहाँ पे टास्क मैनेजर में भी दिखा भी देता हूँ सीपीयू यूटिलाइजेशन कितना है, ताकि थोड़ा सा और क्लियर हो जाए आपको जो हम बैच फाइल रन करेंगे कि वो एक्चुअल में मतलब स्पेस सीपीयू यूटिलाइजेशन के रन करते हैं कि नहीं करते। तो हमें जो बैच फाइल रन करनी है उसके लिए हमें क्या करना होगा, हम एक डेस्कटॉप पे फाइल क्रिएट कर लेते हैं। आ, हम यहाँ पे न्यू में जाएंगे, न्यू में जाने के बाद टेस्ट डॉक्यूमेंट पे क्लिक करते हैं। ठीक है, इसको हम ओपन कर लेते हैं। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको यहाँ पे फाइल क्रिएट करनी है ए डॉट बैट के नाम से, और हम इसको सेव एज कर लेते हैं अपने डेस्कटॉप पे ही। और यहाँ पे हम इसका जो नाम देंगे वो भी हम इसको ए डॉट बैट दे देंगे। ठीक है, और यहाँ पे जब हमने टेस्ट की जगह पे जो रखा हुआ है हम यहाँ पे इसको ऑल फाइल कर देंगे। तो यहाँ पे जैसे ये एक टेस्ट फाइल है, टेस्ट फाइल की बजाय ये क्या होगी, एक बैच फाइल क्रिएट हो जाएगी। ठीक है, मैं इसको सेव कर देता हूँ और अगर मैं इसको यहाँ से क्लोज करता हूँ तो यहाँ पे देखिए जो मेरी एक ये बैच फाइल क्रिएट हो गई है। ठीक है, अब मैं क्या करता हूँ, इस बैच फाइल को मल्टीपल टाइम रन कर देता हूँ। एक बार चल गई है ये फाइल। ठीक है, देखिए आप यहाँ पे सीपीयू परसेंट ऑटोमेटिक आपका इंक्रीज होता जा रहा है। मैं एक बार और रन कर देता हूँ, एक बार और रन कर देता हूँ। ठीक है, अभी मुझे क्या करना है, मैं दूसरे सर्वर पे भी जाऊंगा, दूसरे सर्वर पे भी सेम चीज़ क्रिएट कर दूंगा, ताकि जो मेरे इंस्टेंस क्रिएट हो रही है, जो मतलब मेरा यूटिलाइजेशन है वो ऑटोमेटिक आपको दोनों सर्वर पे जल्दी हो जाए और ये एक नई ई सी टू इंस्टेंस जो एक वर्चुअल मशीन जल्दी से लॉन्च कर दे। क्योंकि जो मैंने पॉलिसी लगा रखी है पाँच मिनट के लिए, पाँच मिनट तक वो उसको मॉनिटर करेगा और पाँच मिनट के बाद वो उसको आपका जैसे ही पाँच मिनट से ज़्यादा हो जाएगा वो उसको एक नया वर्चुअल मशीन लॉन्च करेगा। तो हम इसको भी सेव एज कर लेते हैं और डेस्कटॉप पे सेव कर देते हैं। हम नाम इसका भी ए डॉट बैटरी रखते हैं और यहाँ पे सेव एज ए टाइप में मैं ऑल फाइल कर देता हूँ और सेव कर देते हैं हम इसको। मैं इसको भी सेव कर देता हूँ और इस फाइल को भी हम यहाँ पे रन कर देते हैं मल्टीपल टाइम्स। तो यहाँ पे आप रन करते जाओगे तो देखिए आपको यहाँ पे ये शो कर रहा है अभी, ठीक है। तो ये सीपीयू यूटिलाइजेशन आपका मतलब हाई चला गया दोनों सर्वर पे। अब मेरा जो पॉलिसी मैंने स्केलिंग पॉलिसी यहाँ पे लगा रखी है, जो मेरी यहाँ पे स्केलिंग पॉलिसी है ये, तो इस स्केलिंग पॉलिसी में जो मैंने रूल लगाया कि जो मेरा ये रूल है सिक्सटी परसेंट सीपीयू यूटिलाइजेशन है, कितने टाइम के लिए, मतलब पाँच मिनट के लिए, पाँच मिनट तक अगर मेरा सीपीयू यूटिलाइजेशन सिक्सटी परसेंट रहता है तो वो ऑटोमेटिक एक और नई वर्चुअल मशीन क्रिएट कर देगा, ठीक है। तो वो मैं अब यहाँ पे चेक कर लेते हैं, मैं इंस्टेंस में जाता हूँ। अभी भी मेरे पास दो ही इंस्टेंस दिखाएगा आपको, क्योंकि अभी जो हमारा सीपीयू यूटिलाइजेशन है वो पाँच मिनट नहीं हुए हैं, उसको हाई गए हुए। तो मैं थोड़ा सा वेट कर लेता हूँ, क्योंकि अगर मैं पाँच मिनट तक आपको होल्ड करके रखूँगा तो टाइम भी वेस्ट हो जाता है और वीडियो भी फिर थोड़ी लंबी हो जाती है, जो थोड़ी सी बोरिंग हो जाती है। तो मैं यहाँ पे एक दो से तीन, तीन मिनट के बाद वापस आपको जो कनेक्ट करूँगा यहाँ पे, तो मैं थोड़ी देर के लिए वीडियो को पॉज कर देता हूँ और अपना पाँच मिनट जब तक कंप्लीट होते हैं तो उसके बाद हमें फिर एक बार दोबारा चेक करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए फाइव मिनट्स अभी होने वाले हैं बट हुए नहीं है, ठीक है। तो मैं एक बार सर्वर पे जाता हूँ, दोबारा से देखते हैं हम सीपीयू यूटिलाइजेशन। देखिए अभी मेरा 99% शो कर रहा है एक सर्वर पे, दूसरे सर्वर पे भी हम जाके चेक कर लेते हैं एक बार। तो दूसरे सर्वर पे भी आपको 90% शो कर रहा है, 99%। मैं आपको यहाँ पे एक बार वो कर देता हूँ, स्क्रीन ले आता हूँ यहाँ पे, देखिए, ठीक है। तो दोनों सर्वर पे मेरा 99% सीपीयू लोड है अभी जो है। तो अभी पाँच मिनट अराउंड होने वाले हैं, क्योंकि हमने जो पॉलिसीज़ में सेट किया हुआ है वो पॉलिसीज़ में हमने फाइव मिनट का टाइम दिया है। तो जैसे ही फाइव मिनट हो जाएंगे तो आपको यहाँ पे देखिए एक और नई वर्चुअल मशीन ऑटोमेटिक यहाँ पे देखिए क्रिएट कर रहा है अभी ये एक नई वर्चुअल मशीन लॉन्च कर दी है इसने। और यहाँ पे देखिए स्टेटस क्या दिखा रहा है, अभी क्रिएटिंग आ रहा है, प्रोविजनिंग स्टेट में भी आपको क्रिएटिंग शो कर रहा है, ठीक है। और जैसे ही आपका ये लोड मतलब जो एक वर्चुअल मशीन क्रिएट हो जाएगी वो आपको यहाँ पे पूरी सक्सेसफुली रन हो जाएगी, ताकि वो लोड को क्या करेगी, अभी लोड मेरे दोनों वर्चुअल मशीन पे 99% है तो वो उसको फिर दो सारे सर्वर्स पे, मतलब जो तीन सर्वर हो जाएंगे तो तीनों सर्वर पे वो डिवाइड कर देगा इक्वली, ठीक है। तो इस तरह से मतलब आप ऑटो स्केलिंग कॉन्फ़िगर कर सकते हो। जैसे मेरे अभी एक, एक ऑटो स्केलिंग में मेरी एक नई वर्चुअल मशीन लॉन्च हो रही है। अब मैं क्या करता हूँ, मान लो मैं जो मैंने ये बैच फाइल लगा रखी है, जैसे अभी मैंने इस पर हाई सीपीयू यूटिलाइजेशन के लिए मैंने ये बैच फाइल रन कर दिया, अगर मैं बैच फाइल रन कर देता हूँ तो मेरा सीपीयू यूटिलाइजेशन ऑटोमेटिक नॉर्मल आ जाएगा, क्योंकि इस पर अभी तो रन कर रखी है मैंने। अब जैसे ही मैं बैच फाइल को बंद करूंगा सीपीयू यूटिलाइजेशन मेरा नॉर्मल आ जाएगा, और सीपीयू यूटिलाइजेशन नॉर्मल आने के बाद तो वो जैसे ही मेरा जो सर्वर्स है, जो सर्वर्स मेरे यहाँ पे रन हो रहे हैं अभी, तो यहाँ पे जो पॉलिसीज में हमने इंस्टेंस चेक करे हम ऑटो स्केलिंग पॉलिसीज में, तो तीन वर्चुअल मशीन आपको शो कर रहा है। अभी देखिए एक और वर्चुअल मशीन क्रिएट कर दी, बट अभी भी लोड हाई चल रहा है, तो इसने एक और लॉन्च कर दी है।
ठीक है, तो ये इस तरह से वो क्रिएट करता जाएगा। बट मैक्सिमम नंबर हमने फाइव दिया है तो ये मैक्सिमम फाइव वर्चुअल मशीन ही क्रिएट करेगा। ठीक है, तो मैं अब क्या करता हूँ, मैं जो दस, दो सर्वर मैंने एक्सेस कर रखे हैं उन दोनों सर्वर पे मैं बैच फाइल को बंद कर देता हूँ। ठीक है, और बैच फाइल पे बंद करने के बाद देखिए सीपीयू यूटिलाइजेशन मेरा ऑटोमेटिक नॉर्मल आ गया। तो इसी तरीके से मैं दूसरे सर्वर पे भी बैच फाइल को बंद कर देता हूँ और मेरा यहाँ पे भी सीपीयू यूटिलाइजेशन नॉर्मल आ जाएगा। तो देखिए सीपीयू यूटिलाइजेशन मेरा नॉर्मल आ गया। तो अब ये क्या करेगा, एक स्पेसिफिक टाइम के बाद वो थोड़ी देर चेक करेगा कि सीपीयू यूटिलाइजेशन नॉर्मल आ गया। सीपीयू यूटिलाइजेशन नॉर्मल चेक करने के बाद वो क्या करेगा, जो हमारी ये नई वाली वर्चुअल मशीन क्रिएट हुई है तो वो उन वर्चुअल मशीन को वापस डिलीट कर देगा, टर्मिनेट कर देगा यहाँ से। ठीक है, दूसरी चीज जो हमारी यहाँ पे वर्चुअल मशीन जो ये हमने दो डिफॉल्ट कॉन्फ़िगरेशन के साथ कर रखी है, जो एप्लीकेशन हमारे इन पे चल रही होती है सेम एप्लीकेशन इन पे कॉन्फ़िगर होगी और सेम कॉन्फ़िगरेशन की वर्चुअल मशीन क्रिएट करेगा, ये अलग नहीं होगी कुछ। ठीक है, वो हम डिफाइन करते हैं कि अगर अलग से आपको मतलब कॉन्फ़िगरेशन आपकी जैसे ऑटो स्केलिंग के अंदर दो ऑप्शन होते हैं, एक होता है आपका हॉरिजॉन्टल स्केलिंग होता है, एक वर्टिकल स्केलिंग होता है। हॉरिजॉन्टल स्केलिंग में क्या होता है, वो हॉरिजॉन्टल स्केलिंग में वो क्या करेगा, एक नई इंस्टेंस क्रिएट करता जाएगा जैसे ही उसकी थ्रेशोल्ड उससे अबव जाएगी, जैसे हमने जो रूल डिफाइन पॉलिसी बना रखी है तो उस पॉलिसी से हाई जाएगी तो ऑटोमेटिक एक नई वर्चुअल मशीन करेगा। वर्टिकल में क्या होता है, वर्टिकल में सेम चीज होती है वहां पे, बट आपको वो वर्चुअल मशीन नए क्रिएट करके वो सर्वर की कॉन्फ़िगरेशन इंक्रीज करता है। मान लो सर्वर की कॉन्फ़िगरेशन आपने एक एक जी बी रैम दे रखी है, वन कोर सीपीयू दे रखा है, तो वो उस रैम की कॉन्फ़िगरेशन को इंक्रीज करेगा, सीपीयू की कॉन्फ़िगरेशन को इंक्रीज करेगा, न कि वो एक नई EC2 इंस्टेंस लॉन्च करेगा, सॉरी वर्चुअल मशीन लॉन्च करेगा। तो वहां पे आपको वो ऑटो स्केलिंग करते हैं। तो देखिए अभी हमने यहाँ पे जो सीपीयू यूटिलाइजेशन हमारी नॉर्मल कर दी है दोनों सर्वर्स पे, और हमारे यहाँ पे पॉलिसी जो हमारी EC2 सॉरी इंस्टेंसेस के अंदर आपके यहाँ पे जो हमारी है रन हो रही है अभी ऑटो स्केलिंग के अंदर। मैं अगर आपको यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे तो ये धीरे धीरे क्या करेगा, अभी ये पाँच हो गई हैं, देखिए एक और क्रिएट कर रहा है क्योंकि इस पर यूटिलाइजेशन हाई जा रही थी कंटिन्यू पाँच मिनट से ज़्यादा, तो इसने लॉन्च कर दी। और ये मैक्सिमम फाइव ही क्रिएट करेगा, फाइव से ज़्यादा क्रिएट नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि हमने रूल जो पॉलिसीज बनाई है उसमें मैक्सिमम काउंट हमने फाइव रखा है, मिनिमम टू था, मैक्सिमम फाइव था, तो मैक्सिमम ये फाइव जाएगा और मैक्स मिनिमम जैसे सीपीयू यूटिलाइजेशन अंडर थ्रेशोल्ड आ जाएगा तो ये दो डिफॉल्ट रखेगा, बाकी को ये डिलीट कर देगा, टर्मिनेट कर देगा। तो एक बार हम रिफ्रेश करते चलते हैं थोड़ी देर के लिए। <clears throat> सॉरी, तो अभी देखिए पाँच की पाँच आपकी रनिंग आ रही है।
हम यहाँ पे थोड़ा वेट कर लेते हैं, तो मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा कि आपको ऑटोमेटिक यहाँ पे ये टर्मिनेट भी कर देगा जैसे ही वो थ्रेशोल्ड से नीचे आपको मिलेगी इसको पॉलिसीज। तो यहाँ पे देखिए जैसे ही हमारे थ्रेशोल्ड का टाइम और लिमिट कंप्लीट कंप्लीट हो गया, मतलब जो सर्वर सीपीयू यूटिलाइजेशन था वो अंडर थ्रेशोल्ड आ गया और जो टाइम लिमिट हमने पाँच मिनट का रखा हुआ था वो पाँच मिनट तक मॉनिटर करेगा। उसके बाद वो ऑटोमेटिक Virtual Machine को डिलीट करता जाएगा। तो देखिए आपको आपको पाँच दिखा रहा था तो ऑटोमेटिक अभी एक डिलीट हो गया। अगर मैं अभी दोबारा रिफ्रेश करूँगा तो यहाँ पे ऑटोमेटिक आपको थ्री पे आ जाएगा ये, फिर टू पे आ जाएगा। तो थोड़ा सा वेट कर लेते हैं, अभी एक इसने डिलीट की है जस्ट, ठीक है। मैं यहाँ पे भी एक बार रिफ्रेश करता हूँ, देखिए अभी आपको यहाँ पे पाँच शो कर रहा है, फाइव Virtual Machine से। रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पे चार हो जाएंगी, तो थोड़ा सा टाइम और ये मॉनिटर करेगा, उसके बाद ये ऑटोमेटिक फिर थ्री पे आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए अभी नंबर्स ऑफ थ्री हो गई हैं इन सेंसेस के अंदर। तो इस तरीके से वो ऑटोमेटिक उनको डिलीट करता जाएगा जब उसका लोड, जो सीपीयू का लोड होगा, सीपीयू एवरेज लोड है जो हमने डिफाइन कर रखा है, वो अंडर थ्रेशोल्ड आ जाएगा, तो वो ऑटोमेटिक उसको फिर क्या करेगा, जो हमारी एक्स्ट्रा Virtual Machine क्रिएट हुई थी उनको ऑटोमेटिक टर्मिनेट कर देगा, डिलीट कर देगा अपने ऑटो स्केलिंग ग्रुप से। और फिर जैसे ही दोबारा नेक्स्ट टाइम सेल लगती है या कुछ भी होता है और दोबारा सीपीयू यूटिलाइजेशन दोबारा से हाई जाता है, फिर दोबारा से फिर वो सेम चीज़ प्रोसेस रन करेगा, मतलब सब Virtual Machine इंक्रीज करता जाएगा वो, और जैसे वो फिर दोबारा अंडर थ्रेशोल्ड आ जाएगा फिर दोबारा से वो उसको टर्मिनेट करता जाएगा। तो ये ऑटो स्केलिंग बहुत ही बेहतरीन टॉप, मतलब टॉपिक तो है ही है हमारा इसके लिए, बट कंपनीज में भी बहुत अच्छे से ये यूज होता है। मैक्सिमम टॉप कंपनीज के अंदर ये ऑटो स्केलिंग का फीचर यूज होता है, क्योंकि आपको भी पता है कि लोड एवरेज को कंट्रोल करने के लिए, मेंटेन करने के लिए अपने सर्वर्स को, वहाँ पे ऑटो स्केलिंग एक सबसे पहला पॉइंट आता है कि हाँ भाई ऑटो स्केलिंग आपको configure करनी है, ताकि हमें कभी भी ऐसा फील ना हो कि हमारे सर्वर पे यूटिलाइजेशन हाई आया और उस हाई यूटिलाइजेशन की वजह से मेरा पूरा का पूरा सर्वर बैठ गया, मेरी एप्लीकेशन ही वर्क नहीं कर रही। तो वहाँ पे हम ऑटो स्केलिंग configure कर देते हैं और हमारे सर्वर को भी पता नहीं चलता, हमारी कंपनी के मैनेजमेंट को भी पता नहीं चलता कि कब हमारी सेल चली गई और कब हमारा मतलब सर्वर यूटिलाइजेशन हाई जाके नॉर्मल जाके जो भी होता है बैक एंड प्रोसेस में वो सब कुछ हो चुका था, ठीक है। तो उस, वो बहुत ईजी रह जाता है उसके लिए। तो इस तरीके से हम ऑटो स्केलिंग configure कर सकते हैं, पॉलिसीज लगा सकते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको दोबारा से ऑटो स्केलिंग पे एक और वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं आपको थोड़ा सा और डीप में बताऊंगा। अभी हमने पॉलिसी, जब हम एक auto scaling Virtual Machine create कर रहे थे, स्केल सेट configure कर रहे थे, तो हमने वहीं पे पॉलिसीज configure की थी। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको मैनुअली क्रिएट करके दिखाऊंगा एक Virtual Machine scale set configure करने के बाद हम मैनुअल करके देखेंगे कि हम मैनुअल पॉलिसीज कैसे लगा सकते हैं और वो सब हम कैसे configure करेंगे, ठीक है। तो एक बार मैं आपको रिफ्रेश करते हैं यहाँ पे, तो देखिए अभी ये दो पे आ गया ऑटोमेटिक, और अब ये दो से कम नहीं होंगी, क्यों? क्योंकि हमने मिनिमम जो रिक्वायरमेंट्स रखी है हमारी, वो minimum number of two E C two instance, sorry number of two virtual machine हमने रखा है, तो दो से कम नहीं आएंगी, बट दो रहेंगी आपकी। और जैसे दो सीपीयू यूटिलाइजेशन आपका हाई चला जाएगा तो फिर ऑटोमेटिक वो इंक्रीज और डिक्रीज होती रहेंगी एज पर सीपीयू यूटिलाइजेशन। ठीक है, तो इस तरीके से हम अपना ऑटो स्केलिंग यूज कर सकते हैं अपने एज्योर के अंदर। तो काफ़ी सिंपल टॉपिक है, बहुत मुश्किल नहीं है, काफ़ी कोई भी बंदा अगर एक बार देखेगा वीडियो को तो आप आसानी से कर सकते हो इसको। तो बहुत सारे यहाँ पे डिटेल्स में वो ऑप्शन दिए हुए हैं, मैं आपको यहाँ पे कंप्लीट ऑप्शन बताऊंगा कि क्या क्या होते हैं, क्या कर सकते हैं हम यहाँ पे। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, आप अपने youtube चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर दें जिसने भी सब्सक्राइब नहीं किया, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, क्योंकि आपको भी पता है कि आज का ज़माना है जो क्लाउड का ज़माना है, तो कोई AWS लर्न कर रहा है, कोई एज्योर लर्न कर रहा है, और AWS कर लो या एज्योर कर लो, डिफरेंस सिर्फ कुछ नेम का होता है। जैसे आप EC2 इंस्टेंस होता है आपका AWS के अंदर होता है, एज्योर में आपका Virtual Machine होता है, आपका स्टोरेज अकाउंट में जैसे हम यहाँ पे क्या नाम अपना AWS के अंदर आपका S3 बकेट होता है, और आपके यहाँ पे फाइल शेयर और आपके कंटेनर वगैरह क्रिएट होते हैं एज्योर के अंदर। तो इस तरह से सिर्फ नेमिंग जो नेमिंग का वो नेम वहाँ पे कन्वेंशन रखा हुआ है, नेम का फॉर्मेट्स है, सिर्फ वही चेंज होता है, बाकी चीज़ें ऑलमोस्ट सेम होती हैं। मैक्सिमम 90% सारी चीज़ें सेम होती हैं, सेम तरीके से क्रिएट होती हैं, सेम तरीके से हम यूज़ करते हैं। जैसे यहाँ पे वीपीसी होता है तो यहाँ पे वर्चुअल नेटवर्क होता है, तो इस तरीके से मतलब सेम चीज़ है, कुछ ज़्यादा वो नहीं है। तो आप अगर आप एज्योर लर्न कर रहे हो तो थोड़ा सा आपको ध्यान देने की जरूरत है, आप AWS भी सीख जाओगे, और अगर आप AWS कर रहे हो तो एज्योर भी सीख जाओगे। ठीक है, तो आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करते रहिए और अपना फीडबैक कमेंट करके ज़रूर बताएं मुझे। ठीक है, और अपना मैंने youtube का नाम चेंज किया अपने चैनल का, तो मैं वो आपको बता चुका हूँ ऑलरेडी, तो आप दोनों नाम से भी सर्च कर सकते हो अपने youtube चैनल को। ठीक है, तो अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर शेयर करते रहें मेरे साथ, ताकि मैं आपको उस पर थोड़ा सा और ध्यान दे सकूँ किसी भी टॉपिक पे। सो, आज की वीडियो में इतना ही guys, thank you so much and keep sharing, bye bye.